हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे कुछ महासागर के बारे में। जो भी हमारे विश्व में जो भी महासागर हैं उन सभी महासागर के बारे में हम आज पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमें क्या-क्या पढ़ना है आज। तो मैं आपको बता देता हूँ कि हमें क्या पढ़ना है। पहले तो हम महासागर के बारे में जानेंगे कि कितने महासागर हैं, उनके जो सबसे मतलब गहरे बिंदु हैं उन सब के भी बारे में जानेंगे, लेकिन कुछ इन्फॉर्मेशन उसके पहले मैं आपको देना चाहता हूं। तो चलिए देखते हैं कि क्या है इन्फॉर्मेशन। देखिए टॉपिक क्या है, महासागर, उसके बाद गर्त, उसके बाद उनकी स्थिति, मतलब कि वो किस महासागर में है ये भी मैं आपको बताऊंगा, और साथ ही साथ कितने मीटर के हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए एक इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि किस तरीके से हमें इन सब क्वेश्चंस को याद रखना है। तो देखिए वर्तमान में लगभग कितने गर्त खोजे गए हैं अभी तक? सत्तावन। कितने खोजे गए हैं? सत्तावन, जिसमें प्रशांत महासागर के पास कितने हैं? बत्तीस। कितने हैं? बत्तीस, यानी कि थर्टी टू। और जो अटलांटिक महासागर है हमारा, वहाँ पे कितने गर्त खोजे गए हैं? उन्नीस। और हिंद महासागर में कितने खोजे गए हैं? आपके छः गर्त। तो अब ये चीज़ें तो इतनी हो गई कि आपको पता चल गया सत्तावन है और बत्तीस। सबसे ज़्यादा अगर आपसे पूछा जाए गर्तों की संख्या कहाँ पे है तो यह है प्रशांत महासागर में, उसके बाद आपका है अटलांटिक महासागर। चलिए उसके बाद आपसे कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स जो हैं, जैसे कि 24.7 लवणता को खारे जल की सीमांकित करने की उच्च सीमा मानी गई है। मतलब कि जो आपके खारे की उच्च सीमा है, खारेपन की जो सीमा है वो कितनी है? 24.7%। आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद मैं आपको और बताता हूँ कि संपूर्ण पृथ्वी पर जो पानी का प्रतिशत है वो लगभग कितना है, तो वो है 71%। कितना है? 71%। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसके अंतर्गत क्या-क्या चीज़ें आती हैं, जो भी जल वाली चीज़ें हैं तो मैं उसको आपको बता देता हूँ। जैसे कि आपके महासागर, महासागर, सागर, क्या क्या हैं आपके? सागर, महासागर, उसके बाद आपकी जो जल संधियाँ होती हैं जैसे बेरिंग जल संधि, इन सब चीज़ों की। उसके बाद जो आपकी झीलें हैं, इन सब चीज़ों को लिया जाता है। जहाँ पे भी पानी होता है उन सब चीज़ों को लिया जाता है और उसी को हम कहते हैं जलमंडल। क्या कहते हैं आपका? जलमंडल। तो यहाँ पे चीज़ें हो गई हैं। और एक आपका तीसरा पॉइंट जो है, महासागरों की जो औसत लवणता है वो कितनी है? ये है आपकी 35%। क्या है? 35%। और मतलब कि अगर आपके पास एक हज़ार, ठीक है, एम एल है तो उसमें से 350 ग्राम आपका क्या निकलेगा? नमक निकलेगा, यानी कि एन ए सी एल निकलेगा। ठीक है, सबसे ज़्यादा चीज़ें क्या होती हैं? एन ए सी एल होती है महासागरों में। उसके बाद मैं आपको अब चलिए अब आपको वीडियो को शुरू करते हैं और बताते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आपके लिए। चलिए देखिए क्या है।
पहला महासागर है जो हमारा सबसे बड़ा महासागर है, उसका नाम क्या है? प्रशांत महासागर। क्या है? प्रशांत महासागर। आपसे ये किलोमीटर में और इसका वर्ग नहीं पूछा जाएगा, सोलह सत्तावन तेईस सात सौ चालीस। तो ये चीज़ें आपको पूछी भी नहीं जाएंगी, बहुत ही बड़ा डेटा है, कहीं कहीं पे थोड़ी थोड़ी चीज़ें इधर उधर हो गई हैं। अब देखिए आपसे ये चीज़ें पूछी जा सकती हैं जो ये गर्त लिखे हुए हैं, तो आपसे ये पूछा जा सकता है। देखिए meriyana trench पहला क्या है, meriyana trench, इसके बारे में बताता हूँ। इसकी जो मतलब कि गहराई है वो कितनी है, ग्यारह हज़ार तैंतीस मीटर। क्या है? ग्यारह हज़ार तैंतीस मीटर। ये मीटर में है, देखिए मीटर यहाँ पे लिखा हुआ है तो ध्यान रखिएगा। ये कहाँ पे आपका भैया? प्रशांत महासागर में। उसके बाद आपका आता है मिंडोनाओ गर्त। देखिए meriyana trench को कहते हैं आप क्या कहते हैं? चैलेंजर गर्त। meriyana trench को हम क्या कहते हैं? चैलेंजर गर्त, ये भी ध्यान रखिएगा। और एक आ, महिला है जिनका नाम है कैथी सुलियन। क्या नाम है? कैथी सुलियन। ये क्या की थी? ये सबसे पहले meriyana trench पे गई थी, तो ये ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, कैथी सुलियन। तो यहाँ पे जो दूसरा गर्त आपका आता है गहराई के मामले में, वो मिंडेनाओ गर्त। क्या है? मिंडेनाओ गर्त। इसकी जो मीटर में गहराई वो कितनी है? दस हज़ार पाँच सौ मीटर। कितनी है? दस हज़ार पाँच सौ मीटर। उसके बाद आपका आता है टोंगा गर्त। तो टोंगा गर्त जो है वो है नौ हज़ार मीटर। वैसे तो फिफ्टी सेवन सबसे ज़्यादा बत्तीस है, लेकिन इनको आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, जो इंपॉर्टेंट है आपको वही पेपर में आपसे पूछा जा सकता है। तो meriyana trench, टोंगा गर्त और मिंडोनाओ गर्त, ये सब कहाँ पे हैं? आपके प्रशांत महासागर में। चलिए अब आते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। और प्रशांत महासागर में आपका रिंग ऑफ फायर है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। चलिए इस क्वेश्चन पे आते हैं, महासागर का नाम। तो महासागर का नाम है आपकी बार अटलांटिक महासागर। क्या है? अटलांटिक महासागर। अब देखिए यहाँ पे जो क्षेत्रफल है वो कितना है, काफ़ी ज़्यादा है, तो आप ध्यान रखिएगा। Eighty two, forty two, three hundred double zero, ये आपसे पूछा नहीं जाएगा पेपर में, बस ये जानकारी के लिए है। देखिए सर्वाधिक गहरा पॉइंट इसमें क्या है, पहला तो है इसका पोर्टोरिको गर्त। पोर्टोरिको गर्त की जो गहराई हो कितनी है, बानवे उन्नीस। कितना है? बानवे उन्नीस। उसके बाद यहाँ पे एक गर्त और है जिसका नाम है रोमशे गर्त। क्या नाम है? रोमसे गर्त। इसकी जो गहराई है वो कितनी है? सात हज़ार दो सौ चौवन मीटर। कितनी है? सात हज़ार दो सौ चौवन मीटर। उसके बाद मैं आपको एक क्वेश्चन बताता हूँ, जैसे कि जो अटलांटिक महासागर है तो मध्य में, इसके मध्य में जो इसका शेप बनता है वो बनता है एस आकार का। किस आकार का बनता है? एस आकार का, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद आपको एक क्वेश्चन और बताना चाहता हूँ कि अटलांटिक महासागर में एक चीज़ आपसे पूछी जाती है पेपर में कि सारगैसो, क्या पूछा जाता है आपसे? सारगैसो। सारगैसो कहाँ पे है आपका?
सारगैसो सागर, ये आपसे पेपर में पूछा जाता है, सारगैसो सागर। यह है भैया आपका अटलांटिक महासागर में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पेपर में आता है, तो आप ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन को। और इसके दो गर्त हैं, पोर्टोरिको गर्त और रोमशे गर्त। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। महासागर का नाम क्या है? हिंद महासागर। और इसकी जो क्षेत्रफल है आप देख रहे हैं कितनी, ये तीसरे नंबर पे आता है हमारा क्षेत्रफल के हिसाब से। अभी मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आपको याद करना है असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो यहाँ पे सर्वाधिक गहरा स्थान जो है वो है जावा गर्त। क्या है? जावा गर्त, जिसे हम sunda gart भी कहते हैं। तो इसकी जो गहराई है वो कितनी है? 7725 मीटर। ये ध्यान रखिएगा, ये आपसे पूछा जा सकता है पेपर में, क्योंकि कई बार पेपर में आपसे गर्त की लंबाई पूछ ली गई है, सॉरी गहराई पूछ ली गई है, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। और हिंद महासागर आपको पता है कि जो भारत के दक्षिण भारत है वो कहाँ पे है? हिंद महासागर दक्षिण भारत में, ध्यान रखिए। अगले महासागर जो है वो उसका नाम है क्या? आर्कटिक महासागर। क्या है? आर्कटिक महासागर। अब इसका क्षेत्रफल जो है वो दिया हुआ है इतना, एक सौ चालीस छप्पन ट्रिपल जीरो, लेकिन इसके जो सबसे गहराई वाला स्थान है इसका कोई पता नहीं लग पाया है और अभी तक क्लियर भी नहीं है, तो इस चीज़ के लिए आप परेशान नहीं होंगे। चलिए अगले पे आते हैं अपने लास्ट पे। इसके बाद मैं आपको ट्रिक बताऊंगा किस तरीके से आपको याद करना है। महासागर का नाम क्या है? यह है अंटार्कटिक महासागर। कौन सा महासागर है? अंटार्कटिक महासागर। इसके भी क्षेत्रफल के बारे में कोई जानकारी नहीं है और सर्वाधिक गहरा स्थान क्या है इसके बारे में भी हमें कोई जानकारी नहीं है। ये मैं आपको Ncert से बता रहा हूँ। तो चलिए ये हो गए आज के ये क्वेश्चन। और साथ ही में मैं आपको बताता हूँ कि जो चीज़ें आपको याद करनी है असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में आपसे महाभारत के क्षेत्रफल आपसे पूछे जाते हैं। तो जैसे सबसे बड़ा क्या है? प्रशांत महासागर। सबसे बड़ा क्या है? प्रशांत महासागर। उसके बाद क्या है? अटलांटिक, अटलांटिक है। उसके बाद आपका क्या है? रुकिए मैं इंग्लिश में लिख देता हूँ। देखिए प्रशांत महासागर, प्रशांत महासागर के बाद क्या है? अटलांटिक महासागर। अटलांटिक महासागर के बाद आपका आता है हिंद महासागर। उसके बाद आर्कटिक, आर्कटिक आता है। उसके बाद आता है अंटार्कटिक महासागर, अंटार्कटिक महासागर। तो ये आपकी डिक्रीजिंग ऑर्डर में है क्षेत्रफल के हिसाब से, यानी कि सबसे बड़ा क्या है आपका प्रशांत, और सबसे छोटा कौन सा है? अंटार्कटिक महासागर। तो ये चीज़ें आप ध्यान में रखेंगे। और एक वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जो प्रमुख सागर हैं, अभी तो मैंने महासागर के बारे में बताया है, जब आपको मैं बताऊंगा प्रमुख महासागर, प्रमुख महासागर के बारे में हो गया, तो प्रमुख सागर जो हैं जैसे कि हमारा बेरिंग सागर, दक्षिणी चीन सागर, जापान सागर, उत्तरी सागर, लाल सागर, बाल्टिक सागर, तो इन सब के जो गहरे पॉइंट हैं यानी कि डीपेस्ट पॉइंट है उनके बारे में मैं भी एक वीडियो लेके आऊँगा। और आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखिए और शेयर करिए। एंड फाइनली वीडियो देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।